हेलो फ्रेंड, नमस्कार, welcome back my YouTube channel study twelve में फ्रेंड आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड, उत्तर प्रदेश pcs exam 2019 के लिए तैयारी के लिए अभी से शुरू कर दीजिए। आज जो है संविधान का भाग चार है, जो कि इससे पहले हमने तीन वीडियो लोड कर चुके हैं यूपी पीसीएस प्री एग्जाम 2019 के लिहाज से। जितने भी क्वेश्चन आ चुके हैं सारे रिपीटेड क्वेश्चन होंगे, ए आर ओ के, आर ओ के या फिर आई एस में जो भी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन, और सबको हम रिवीजन करेंगे, क्योंकि हमेशा वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और रिपीट कर दिए जाते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका कॉन्स्टिट्यूशन। जितने भी क्वेश्चन बनते हैं सबको हमने इस वीडियो में ऐड किया है भाग चार में। तो जो हमारे नए व्यूवर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड नोटिफिकेशन बिल को ऑन कर लें, ठीक है। कंटिन्यू pcs exam की तैयारी के लिए तत्पर है ये यूट्यूब चैनल स्टडी ट्वेल्व। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। सो फ्रेंड, पहला प्रश्न है कि सूची है जिसमें संविधान के अनुच्छेद दिया हुआ है और हमें इसमें मिलान करना है, ठीक है। किस आर्टिकल से क्या विषय शामिल है, तो इसमें अनुच्छेद 40 जो कि आपके शामिल है हो जाएगा ग्राम पंचायत गठन, ठीक है। ऑप्शन बी में है इकतालीस, ये आपके क्या हो जाएगा काम करने का अधिकार, ठीक है। आपके ऑप्शन सी में है अनुच्छेद चौवालीस, जिसे हम क्या है समान नागरिक संहिता यानी सिविल कोड, ठीक है। वहीं अनुच्छेद अड़तालीस ये संबंध है आपके कृषि एवं पशुपालन गठन से। तो इस हिसाब से इसका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, ये बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। ए का पहला, बी का दूसरा, सी का तीसरा एंड डी का चौथा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखते हैं कि क्वेश्चन यूपी pcs 2009 और यूपी लोअर 2004 में क्वेश्चन आ चुके हैं। क्वेश्चन है कि समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया एक, ठीक है, डॉट है, ये चार ऑप्शन है। अब इनमें से राइट ऑप्शन बताना है। तो समान कार्य के लिए समान वेतन, ये आपके आ जाएगा ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, यानी राष्ट्र के नीति निर्देशक सिद्धांतों का अंग है, ठीक है, ये डीपीएसपी का अंग है, समान कार्य के लिए समान वेतन। तो ये pcs 2009 और यूपी लोअर 2004 में क्वेश्चन आ चुके हैं। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सब रिपीटेड क्वेश्चन है। राज्य की नीति निदेशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है, ठीक है, ये आईएएस में पूछा गया है 2009 में। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड वो हो जाएगा आपका कि निर्देश परिवर्तनीय नहीं है, जबकि अधिकार परिवर्तनीय, यानी फंडामेंटल राइट क्या है वो परिवर्तनीय है, यानी हम उसको हाई कोर्ट में चुनौती दे सकते हैं, यानी फंडामेंटल राइट यानी मौलिक अधिकार को, जबकि नीति निदेशक तत्व को हम हाई कोर्ट में चुनौती नहीं दे सकते, यानी वो निर्देश परिवर्तनीय नहीं है। तो इस हिसाब से इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह फ्रेंड कि ये धारणा कि भारत एक कल्याणकारी राज्य है, ठीक है, सर्वाधिक दर्शित होती है, ठीक है। यूपीपीसीएस में 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये क्वेश्चन रिपीट किए जाते हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, यानी राज्य के नीति निदेशक तत्वों के द्वारा, ठीक है, भारत एक कल्याणकारी राज्य है। डीपीएसपी में ये चीज़ है जिसमें ये कहा गया है कि भारत एक कल्याणकारी राज्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है कि भारतीय संविधान में प्रतिष्ठापित राज्य की नीति के निदेशक तत्वों के अंतर्गत निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार कीजिए। ये I S 2012 में क्वेश्चन आ चुका है। अब इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, आइए इस पे देखते हैं। तो इसका जो ऑप्शन राइट होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन दो, बिल्कुल सही हो जाएगा, ग्राम पंचायतों को संगठित करना, ठीक। वहीं राइट ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन तीन, यानी ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करना। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यानी दो और तीन, बिल्कुल ये सही हो जाएगा। यानी गांधीवादी सिद्धांत है जो कि राज्य की नीति निदेशक तत्वों में प्रतिबिंबित है, यानी गांधीवादी सिद्धांत है आपके कि ग्राम पंचायतों को बढ़ाना, ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योग को प्रोत्साहित, जो कि गांधी जी का एक सपना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो फ्रेंड इसका राइट ऑप्शन होगा सीधा सा सीधा पंचायती राज जो है वो हमारे राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। ये आपके बिहार pcs 2001 में क्वेश्चन आ चुका है, तो इस हिसाब से ये क्वेश्चन रिपीट किए जाते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट ही होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का नीति निदेशक तत्व है, ठीक है। अभी बताना है इसमें डीपीएसपी कौन सा, यूपीपीसीएस 2010 में अभी क्वेश्चन आया है। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन है, यानी समान नागरिक संहिता। ये क्या है, ये आपके डीपीएसपी यानी राज्य के नीति निदेशक तत्व है। प्रेस की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता, विधि के समक्ष समानता, ये आपका मौलिक अधिकार में आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड, भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। यानी कि भारत सरकार द्वारा आरंभ किए गए राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम में भारत के संविधान के उपयुक्त उपबंधों में से कौन सा पूरा होता है, ठीक। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, यानी राज्य की नीति निदेशक तत्व। ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक, जो कि आपके राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम में भारत के संविधान के उपबंध में पूरे होते हैं, ठीक। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी केवल तीन ही सही होगा। मूल कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज, फंडामेंटल राइट ये आपके इसमें नहीं आएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज नहीं है, ये पूछा गया आपके 2007 में। तो ये क्वेश्चन रिपीट होने के ज़्यादा चांसेस हैं। इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड वो हो जाएगा आपका राष्ट्रगान का सम्मान करना, ठीक, राष्ट्रीय संपत्ति का बचाव करना ये भी है, राष्ट्रीय महत्व के स्थानों एवं स्मारकों की रक्षा करना, प्राकृतिक वातावरण का संरक्षण और सुधार करना। <coughs> सॉरी, अब इसमें क्या मौलिक कर्तव्य नहीं है, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका ऑप्शन। हालांकि इसमें कंफ्यूजन है, फिर भी इसका जो राइट ऑप्शन होगा राष्ट्रीय महत्व के स्थानों एवं स्मारकों की रक्षा करना। इसके अलावा अगर आप लोग के पास आंसर होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, या फिर आपको जो सही लगेगा वो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट जरूर करिएगा फ्रेंड, क्योंकि pcs एग्जाम प्री के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और ये स्पेशली आपके pcs एग्जाम के लिए चलाई जा रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन के दस आचार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है? बीपीएससी 2001 2002 में ये पूछा गया है। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड वो हो जाएगा बयालीसवें संविधान संशोधन, ठीक है। तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी मौलिक कर्तव्य, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज, ठीक, दस आदेशों के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 28, आपके भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार शामिल है, ठीक है। अब ये किस आर्टिकल के अंदर है, ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा गया था, काफ़ी पहले। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा सभी को मालूम होगा कि आर्टिकल 48 ए में है, ठीक है। क्या है कि प्राकृतिक पर्यावरण एवं संरक्षण सुधार, ये आपके 48 से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार ये क्वेश्चन आ चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस एक का संरक्षण भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है? यूपी लोअर 2010 में पूछा गया है। ये चार ऑप्शन है आपके सामने फ्रेंड, आपको कौन सा लग रहा है कि सही होना चाहिए? चलिए इसका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा वन प्राणी से, ठीक है, भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है आपके वन प्राणी से। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, फंडामेंटल ड्यूटीज में आता है वन प्राणी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके है जो कि आपके उत्तर प्रदेश लोअर एग्जाम में आ चुका है, एक नागरिक के मूल कर्तव्यों में निम्न में से कौन सा कर्तव्य सम्मिलित नहीं है, ठीक है। अब देखना क्या है कि प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन, तो ये तो है। नेक्स्ट है बी में देखते हैं क्या है कि स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को संजो रखें और उनका पालन करें, ये भी है। सी अस्पृश्यता मिटाने की ओर प्रयास करें, ठीक। डी है वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद एवं ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें, ठीक। अब हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होना चाहिए वो हो जाएगा फ्रेंड आपका ऑप्शन सी, यानी अस्पृश्यता मिटाने की ओर प्रयास करें। ये क्या है कि आपके एक नागरिक के मूल कर्तव्य यानी फंडामेंटल ड्यूटीज में ये चीज़ नहीं है, ठीक। तो इसका ऑप्शन ये सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगर आप लोग को लगता है इसके अलावा कोई आंसर हो सकता है तो आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यूपी लोअर 2008 का ये क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन फ्रेंड कि मौलिक कर्तव्यों से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। ये देखिए आपके 2003 और 2000 में ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक। फंडामेंटल ड्यूटीज से कौन सा कथन सही नहीं है, तो ऑप्शन ए देखते हैं कि उन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है, ठीक। ऑप्शन बी में क्या, उन्हें संवैधानिक प्रक्रिया से ही पढ़ाया जा सकता है। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, यानी उन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है। ये क्या है, ये सही नहीं है, पहले ही ऑप्शन जो है इसमें आपका सही नहीं है, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक। इस तरह से क्वेश्चन आपके pcs में आते ही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन एक गलत है, ठीक है। ये मेंस में पूछा गया है 2009 में। तो आइए देखते हैं इनमें से कौन सा एक गलत है जिसका ऑप्शन सही होगा। तो इसमें क्या देखते हैं कि मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, तो ये पहले ही आपका ऑप्शन साफ दिखाई दे रहा है कि यही ऑप्शन सही होगा, यानी ये ऑप्शन गलत है। मूल कर्तव्य मौलिक अधिकार का हिस्सा नहीं है, ठीक है, ये बिल्कुल अलग है, ये क्या है आपके डीपीएसपी का हिस्सा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर कि भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है। अब देखिए ये कई बार क्वेश्चन रिपीट हुआ, आईएएस 2011 में पूछा गया, हालांकि pcs एग्जाम में भी ये आ चुका है। तो ये चार ऑप्शन में से आपको क्या लगता है कौन सा ऑप्शन इसका गलत है? ठीक, चलिए इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका लोक चुनाव में मतदान करना। ये क्या है? ये आपके मूल कर्तव्य में शामिल नहीं है, यानी आपके वैज्ञानिक प्रवृत्ति विकसित करना ये है आपको, सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना ये भी शामिल है, आपके फंडामेंटल ड्यूटीज में संविधान के प्रति निष्ठावान रहना और उसके आदर्शों का सम्मान करना ये भी शामिल है फ्रेंड। तो लोक चुनाव में मतदान करना ये शामिल नहीं। ये देखिए I S 2011 में है, लेकिन ये डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन कट कॉपी और पेस्ट करके इसको उठा लेते हैं आपके pcs एग्जाम या लोअर pcs या लोअर सबऑर्डिनेट यानी यूपी ट्रिपल एस सी रिलेटेड जो एग्जाम होने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बयालीसवें संशोधन अधिनियम यानी 1976 से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया है, ठीक है, बीपीएससी यानी 2000 में पूछा गया है। अब वो कौन सा बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया 1976 में हुआ था। अब ये देखना है कौन सा इसका ऑप्शन सही होगा फ्रेंड। तो ध्यान दीजिएगा कि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 अधिनियम यानी आप लोग को कुछ याद होना चाहिए, उस समय जो जोड़ा गया था वो जाहिर सी बात है आप सभी को मालूम होगा कि इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी फंडामेंटल ड्यूटीज यानी मौलिक कर्तव्य आपके बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में ये जोड़ा गया, ठीक। तो राइट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निदेशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया, ठीक है, यानी कौन सा डीपीएसपी में संविधान में बाद में जोड़ा गया, जो कि आपके ro/aro 2014 में क्वेश्चन आ चुका, आप लोगों ने दिया भी होगा। तो चलिए देखते हैं इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा फ्रेंड। तो फ्रेंड इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका मुफ्त कानूनी सलाह। ये क्या है, डीपीएसपी में संविधान में बाद में जोड़ा गया है आपके मुफ्त कानूनी सलाह। तो यह राइट ऑप्शन ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे ही रिपीट कर दिए जाते हैं सारे एग्जाम में। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और उसे अक्षुण्ण रखने के मूल कर्तव्य को अनुच्छेद इक्यावन ए में किस स्थान पर रखा गया, ठीक है। अब ये देखिए R A S R T S दो हज़ार चौदह में पूछा गया, थोड़ा घुमा के पूछा गया है कि किस स्थान पर रखा गया, आर्टिकल इक्यावन ए में किस स्थान पर ये रखा गया है। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यानी पहले पे इक्यावन ए, तो ये पहले स्थान पर ही रखा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड कि संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल हैं। ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है, आप लोग को मालूम भी होगा कि 2006 2015 में देखिए 2015 में पूछा गया और रिपीट होने के पूरे चांसेस हैं। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी इक्यावन का, ठीक है, इक्यावन ए या इक्यावन का दोनों एक ही है, आपके फंडामेंटल ड्यूटीज या मूल कर्तव्य से शामिल हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये देखिए आपके यूपी लोअर 2009 में एक क्वेश्चन आ चुका है कि संविधान का भाग और विषय दिया हुआ है, इसे क्या है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं, यानी कौन सा एक सुमेलित नहीं है ये बताना है आपको। ठीक है, आपके यूपी लोअर 2009 में ये पूछा जा चुका है। तो चलिए देखते हैं कौन सा एक सुमेलित नहीं है। तो भाग दो जिसमें नागरिकता, ये आपकी सुमेलित है। बी भाग तीन मूल अधिकार फंडामेंटल राइट, ये भी आपके सुमेलित हैं। अगला नेक्स्ट ऑप्शन सी राज्य की नीति निदेशक तत्व यानी डीपीएसपी, ये भी आपके सुमेलित हैं। तो इस हिसाब से राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ये क्या है सुमेलित नहीं है। मूल कर्तव्य आपके कि, किसने में है, इसमें शामिल नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस एक कमेटी आयोग ने संविधान में मूल कर्तव्यों को सम्मिलित करने हेतु संतृप्ति दी थी। ठीक, ये देखिए pcs मेंस 2008-2012 में पूछा गया है। तो फंडामेंटल ड्यूटीज को शामिल करने के लिए जो संतृप्ति की थी वो थी आपकी सीधा सीधा ऑप्शन मानना होना चाहिए, आपका ऑप्शन एक सही हो जाएगा। सोर्सिंग कमेटी बनी थी, उसने ये सुझाव दिया था आपके फंडामेंटल ड्यूटीज यानी एक हमारा फंडामेंटल ड्यूटीज होना चाहिए। ठीक, अशोक मेहता कमेटी किससे जुड़ी हुई है ये आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में। सरकारिया आयोग ये तो आपके केंद्र राज्य संबंध से जुड़ा हुआ है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके सरकारिया आयोग भी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकों के मूल कर्तव्यों में निम्नलिखित में से क्या है। ठीक, ये आईएएस आपके 2012 में क्वेश्चन आया है। हालांकि ये क्वेश्चन उठा के सीधे डायरेक्ट pcs एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ठीक है, मिश्रित संस्कृत की समृद्ध विरासत की रक्षा, ये ऑप्शन आपके शामिल हो जाएंगे। ठीक है, यानी मूल कर्तव्य में कौन सा शामिल है, सीधा सीधा बता दें कि यानी फंडामेंटल ड्यूटीज में ये चार ऑप्शन में से कौन सा शामिल है, उसी हिसाब से इसका ऑप्शन जो है वो सही होगा। तो चलिए उसके बाद आता है ऑप्शन दो में कि सामाजिक अन्याय से कमजोर वर्गों की रक्षा, ठीक, ये नहीं शामिल है। तीसरे नंबर पे देखते हैं वैज्ञानिक मनोदशा और खोज की भावना का विकास, तो फ्रेंड ये भी शामिल है आपके फंडामेंटल ड्यूटीज में। नेक्स्ट चार चौथे नंबर पे देखते हैं व्यक्तिक और सामूहिक कार्यकलापों के सभी क्षेत्रों में उत्कृष्टता के लिए प्रयत्न करना, तो ये भी आपके फंडामेंटल ड्यूटीज में शामिल है। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी पहला, तीसरा और चौथा ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ये I S 2012 में क्वेश्चन आ चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड।
अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन है, ठीक है। अब देखिए उत्तर प्रदेश pcs 2010 में ये क्वेश्चन आ चुके हैं, ग्राम पंचायतों का गठन है। अब हिसाब से चार ऑप्शन है, इनमें से राइट ऑप्शन बताना है। तो फ्रेंड इसका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यानी राज्य के नीति निदेशक तत्व यानी निदेश सिद्धांत। तो इसमें आपके ग्राम पंचायतों का गठन यानी आपके अनुच्छेद 40 में शामिल है, तो वो है आपके डीपीएसपी यानी राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत, ठीक है, निदेशक तत्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व भारतीय संविधान के भाग मूल कर्तव्य में वर्णित नहीं, यानी जो ये भाग दिया हुआ है इसमें ये वर्णित नहीं है, मेंस क्वेश्चन 2014 में आ चुका है। तो इस हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होना चाहिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, यानी अपने माता पिता और गुरुओं का आदर करना। काफ़ी घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन यानी ऑप्शन सी ये शामिल नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि है, ठीक है, ये I S 2014 में पूछा गया है, ठीक। अब हिसाब से इसका जो राइट ऑप्शन होना चाहिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, यानी मूल कर्तव्यों में। ये क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा अभिवृद्धि, तो ये मूल कर्तव्यों में शामिल है, ठीक, संविधान के मूल कर्तव्यों में शामिल हैं। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना और एक लाइक जरूर करना। तो बने रहिए आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ और फटाफट रिवीजन हम करते रहेंगे, सारे आए हुए क्वेश्चन को रिवीजन करेंगे जिससे कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो पाए। ये मान के चलिए आप हंड्रेड परसेंट की आपके जो संविधान कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन होते हैं वो ज़्यादातर रिपीट ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks, okay, bye, best of luck.